Hello, welcome back to my channel. मैं तीन दिन के बाद ये व्लॉग कर रही हूँ। बापा जब से हमारे घर में आए थे और विसर्जन तक का मैंने वीडियो नहीं डाला है, सोचा साथ में डालूँगी। तो आज है थर्टीन सितंबर और बापा हमारे घर दस तारीख को हम बापा को हमारे घर पर लाए थे। तो यहाँ मेरे हस्बैंड उनको लेकर आ रहे हैं। मैं घर में आने से पहले उनका दूध और पानी से उनका पैर जो है वो धो रही हूँ, बापा का स्वागत कर रही हूँ। इसके बाद मैं घर में बापा के आने से पहले मैं बापा की आरती उतारूंगी। बारिश काफ़ी थी उस दिन, दस तारीख, दस सितंबर को हम लोग कार में गए थे, हम चारों गए थे और <clears throat> बापा को इस तरह से हम घर पर लेकर आए हैं। मैं पीछे लेकर बैठी थी, फिर उतरने के बाद मेरे हस्बैंड ने उनको ले लिया बापा ने, बापा को, क्योंकि मुझे उनका घर में आने से पहले उनकी पूजा करनी थी। तब मेरे हस्बैंड खड़े हैं दरवाजे पर। तो मैं अब यहाँ आरती की थाल लेकर खड़ी हूँ। मैं बापा की आरती उतार रही हूँ, वो हमारे घर पर आ रहे हैं। ये दूसरा साल है जब हम बापा को हमारे घर ला रहे हैं। हम सब ने आज ग्रीन कलर पहना है। बापा को ग्रीन और येलो कलर काफ़ी पसंद है, तो मैं बस हम सब ने आज ग्रीन कलर पहना हुआ है। तो अब ये बापा की आरती हम उतार रहे हैं और उसके बाद बापा को उनका जो हमने स्थान उनका सजाया हुआ है जिस जगह पर हमने, वहाँ हम बापा को विराजमान करवा देंगे। तो यहाँ जो टेबल हमने सजा कर रखा है तो उनको हम यहाँ बिठा रहे हैं। यहाँ सजावट की है, गुड्डू ने अपने खिलौने रखे हैं, गाड़ियाँ रखी हैं और ये सिंहासन है जो आ, हमारे घर में जो मंदिर में हमारे ठाकुर जी के लिए बनाया जाता है। ठाकुर जी को कोई अगर ऐसा कोई अंकुट हो वगैरह तो उस पर हम इस तरह से सिंहासन पर उनको बिठाते हैं। तो ये सिंहासन मैं मेरी मदर इन लॉ के घर से लेकर आई, आई हूँ। तो ये उन पर हमने ये केसरी कलर का रेशमी वस्त्र है वो बिछा दिया है और बापा को भी इस तरह से ढक कर लाया है। अब उनका जो मुखारविंद है वो उस पे से हम लोग ये रेशमी वस्त्र हटा रहे हैं और फिर बापा की पूजा होगी, आरती होगी, फिर उनका थाल भी होगा। और पूजा में जो जनोई वगैरह जो सब कुछ धारण करवाते हैं वैसे विधिवत हम हमने बापा की पूजा की है। हम लोग बापा का स्वागत कर रहे हैं, उनको लाड़ लड़ा रहे हैं कि आप हमारे घर आए, आशीर्वाद दीजिएगा हमें। कोई ये देखिए हमारे बापा का फ़ोटो बहुत अच्छे लग रहे थे। पिछले साल भी हम इसी तरह से मिट्टी के ही गणपति बापा लाए थे। तो यहाँ उनको जनोई धारण करवाई जा रही है। सब कुछ विधि के अनुसार हुआ हो रहा है। फिर इसके बाद नाड़ा छड़ी पहनाई जाएगी और इसके बाद अभी हल्दी, कुमकुम, सिंदूर, अबिल और अक्षत से उनकी पूजा की जाएगी। फिर फूल का हार चढ़ाया जाएगा।
और फिर उनको मैं भोग लगाऊंगी। तो ये नारियल, पान और जो सुपारी है उसकी स्थापना की जा रही है। दूसरी तरफ कलश रख देंगे और यहाँ दिए की भी आरती की भी तैयारी तैयारी मैंने कर ली है। तो यहाँ ये जो सारा जो है जो विधि वो जो बापा का जो क्या बोलते हैं जो उनकी जो एक्चुअल विधि है उस तरीके से हमने बापा की पूजा की है। उनको तीन दिन तक उनको हमारे घर में रखा है, प्यार से सेवा की है। हमें जो भी आया जैसा आया वैसा हमने बापा को हमारे सच्चे दिल से हमारे घर में उनको विराजमान करके उनकी पूजा की है। मुझे एग्जैक्ट ऐसे शब्द तो नहीं मिल रहे हैं, लेकिन मैं अपने आप से जो मुझे आ, समझ में आता है उस तरह से मैं आपको डिस्क्राइब करती जा रही हूँ वीडियो में कि देखिए हल्दी और अबीर गुलाल से बापा का हम पूजा कर रहे हैं। गुड्डू काफ़ी खुश था। हमारे घर पर दूसरी बार ये बापा का हम बापा को बिठा रहे हैं। तो ये फूल हार चढ़ रहा है, ये धरो है और गुलाब का हार है। गुलाब की पंख गुलाब की पत्तियाँ बा, बापा को बहुत पसंद है। बापा के प्रसाद में तुलसी जी वर्जित है, उनको तुलसी जी किसी भी प्रसाद में नहीं चढ़ाना चाहिए। तो तो यहाँ हम आरती की तैयारी कर रहे हैं और यहाँ पापा की आरती हो रही है। गुड्डू एक तरफ से वीडियो ले रहा है और एक दूसरे मोबाइल पर मेरे मम्मी पापा भी ऑनलाइन है, पापा के दर्शन कर रहे हैं। तो ये था पहला दिन। ये देखिए सजावट, गुड्डू ने अपने खिलौने एनिमल सब कुछ रख दिए हैं। तो यहाँ जो भी हमने पापा के लिए रखा है वो मैं आपको यहाँ वीडियो में दिखा रही हूँ, प्रसाद जो भी हमने लिखा है। और अब ये है बापा के निवेद का फ़ोटो, जहाँ मैंने दाल, राइस, लड्डू, आलू का सब्ज़ी और रोटी बनाई है और शीरा था। और ये दूसरे दिन का वीडियो है इलेवन सितंबर। इस दिन हमारे आ, मेरे गुड्डू को भी हमारे मंदिर में ब्रह्म संबंध लेना था, तो हम लोग सुबह सुबह गए थे आ, मंदिर में, जिसका पिक मैं आपको पीछे डाल दूंगी। और यहाँ भगवान को इस दिन हमने श्रीखंड निवेद में आ, दिया था। तो सब्ज़ी है और भिंडी आलू की दाल है, श्रीखंड है और ये मैंने भजिए बनाए थे केले के, वो मैंने रखे और पूड़ी रखी है श्रीखंड के साथ। और ये लड्डू है, बूंदी के मोदक है, ये सब बापा के प्रसाद का है। और ये हमारे घर घर में मंदिर में जो बापा है उनको भी हमने भोग लगाया है। तो ये था इलेवन सितंबर का वीडियो।
और ये है बारह सितंबर का तीसरे दिन का वीडियो। मैं पूरा मैं सब कुछ शाम की आरती का सब वो वो सबको वीडियो में नहीं ले पाई, क्योंकि सारा कुछ काम करना होता है तो वीडियो कहीं ना कहीं रह जाता है। और मैंने सोचा कि तीनों दिन का जो है मैं आपके साथ साथ में शेयर करूँगी। तो ये तीसरे दिन का वीडियो है, बारह सितंबर, इस दिन बापा का विसर्जन होगा। तो यहाँ आरती की तैयारियाँ चल रही है। और ये 11 सितंबर का सुबह का फ़ोटो है, जब गुड्डू को हम ब्रह्म संबंध के लिए ले जा रहे थे। और ये हमारे मंदिर का फ़ोटो है, जिसमें उसने हमारे गुरुजी के हाथों से ब्रह्म संबंध ले लिया है। तो ये उसी दिन का दोबारा से ये वीडियो है भोग का 11 सितंबर का।
એટલે દિવાસળીઓ હોય છે.
और ये लास्ट डे का वीडियो है, आरती के टाइम का, सुबह का टाइम है। और बस यहाँ हम सब आरती की तैयारी कर रहे हैं। ये भगवान को भोग लगा है, मोदक है, मोतीचूर के
પાછળનો પંખો થોડી વાર બંધ રહી
ગુડ્ડુ બંધ કર દો પંખો.
लड्डू है, चॉकलेट्स ला के रखे हैं। यहाँ गुड्डू कल रात से ही रो रहा था कि पापा जाने वाले, तो वो काफ़ी वो अभी रो रहा है, काफ़ी उसको ऐसे समझा कर आरती में लेकर आए हैं। थोड़ा सा नर्वस है, आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन उसका मुंह अभी भी आरती में भी रो रहा है। मैं इस तरफ से उसको बोल रही हूँ, गुड्डू बेटा मत रो मत रो, लेकिन वो रो रहा है, ये देखिए। और काफ़ी वो आ, मतलब मायूस हो गया था कि पापा चले जाएंगे। फिर उसको समझाया हमने कि पापा को अगर अगले साल लाना है तो हमें उनको भेजना पड़ेगा।
वीडियो चालू सॉरी।
तो ये निवेद का है तीसरे दिन का, जिसमें मैंने खांडवी बनाई है, पूरन पोली बनाई है, कढ़ी है, मूंग की दाल है, ये पूरन रखा है, राइस है और सब्जी है। तो ये तीसरे दिन का निवेद था। और ये है काफ़ी मतलब देर हो गई थी हमें जो दर्शन के लिए हमारे जो रिलेटिव्स आए थे उन, उनकी वजह से। तो ये निवेद के बाद डेढ़ घंटे के अंदर ही बापा के विसर्जन का टाइम था, ढाई से साढ़े तीन बजे का। तो मैंने सब सारा काम ख़त्म करके ये विसर्जन के पहले की आरती हो रही है।
वीडियो चालू।
और ये बापा को विसर्जन से पहले जो घर में लेकर उनको जाते हैं पूरे घर में, वो हम लोग मतलब मेरे हस्बैंड कर रहे हैं। बापा को पूरे घर में उनको हाथ में लेकर ऐसे चल रहे हैं बापा को। और इसके बाद हमने जो पानी का टब आपने देखा, उसमें हमने बापा को विसर्जित कर दिया। और ये पानी हमारे घर के पीछे जो कॉमन प्लॉट है, जहाँ काफ़ी सारे पेड़ हैं, प्लांट्स हैं, वहाँ हमने उस पानी को बापा के जो विसर्जित वाला पानी था वो पानी हमने उन पौधों में बहा दिया। तो यहाँ देखिए अब बापा को हम लोग पानी में विसर्जन कर रहे हैं। और गुड्डू अभी भी रो रहा है वीडियो में, देखिए मेरा वीडियो हिल गया है तो इतना आपको नहीं दिखा क्योंकि वो मेरे पास आ जाता था तो मेरा कैमरा हिल जाता था। <clears throat> तो आप देख सकते हैं ये हमने फिर हमने ऊपर से भी थोड़ा पानी डाला क्योंकि ये टब छोटा है। तो ये देखिए धीरे धीरे बापा की जो मिट्टी है वो पानी में विसर्जित हो रही है और ये बापा पूरी तरह से पानी में विसर्जित हो चुके हैं। तो ये था मेरा तीन दिन का बापा का हमारे घर पे आए थे वो व्लॉग। आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।